नमस्कार, मैं हूं vinay pathak, ab news में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं मुंबई तथा आसपास की कुछ खास खबरें।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व सांसद एकनाथ गायकवाड़ का बुधवार सुबह निधन हो गया। कोरोना वायरस से संक्रमित होने के बाद एकनाथ गायकवाड़ का मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में इलाज चल रहा था। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व सांसद एकनाथ गायकवाड़ का बुधवार सुबह निधन हो गया। कोरोना वायरस से संक्रमित होने के बाद एकनाथ गायकवाड़ का मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में इलाज चल रहा था। वो इक्यासी वर्ष के थे। एकनाथ गायकवाड़ की बेटी वर्षा गायकवाड़ महाराष्ट्र की शिक्षा मंत्री हैं। जानकारी के मुताबिक ब्रीच कैंडी अस्पताल में सुबह करीब दस बजे एकनाथ गायकवाड़ ने अंतिम सांस ली। कांग्रेस के पूर्व सांसद एकनाथ गायकवाड़ पार्टी के मुंबई अध्यक्ष भी रह चुके थे। महाराष्ट्र की राजनीति में कांग्रेस को आगे बढ़ाने में उनकी भूमिका बेहद अहम रही थी। ऐसे में गायकवाड़ का निधन प्रदेश कांग्रेस के लिए निश्चित तौर पर बड़ा झटका है। एकनाथ गायकवाड़ जी के निधन को लेकर बीजेपी आमदार प्रसाद लाड ने कहा, हम बेहद दुखी हैं। महाराष्ट्र के विकास में उनका योगदान रहा है और राजनीति में कई लोगों को प्रेरित किया था। प्रसाद लाड ने कहा, उनके शोक संतप्त परिवार के प्रति हमारी हार्दिक संवेदनाएं हैं।
मुझे पौने ग्यारह के आसपास माजी खासदार महाराष्ट्र कांग्रेस के माजी अध्यक्ष एकनाथ जी गायकवाड़ की निधन की बातमी आई। बहुत ही कर्मठ कांग्रेस के कार्यकर्ता, जिन्होंने दक्षिण मध्य मुंबई नहीं तो पूरे मुंबई में समाज को साथ में लेकर कांग्रेस को बढ़ाने का काम किया। हम भले विरोधी पक्ष में रहे, लेकिन उनकी काम की हमेशा मैंने प्रशंसा की है। जब भी हमें ज़रूरत पड़ती थी तो हमें मार्गदर्शन भी वो करते थे। ऐसे कर्मठ कांग्रेस नेता को मैं श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। और मेरे जन्मदिन के मौके पर आ, मैंने रक्तदान शिविर का कार्यक्रम किया है। मुझे ऐसे लगता है कि मैंने वो कार्यक्रम बंद नहीं किया, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि एकनाथ जी अगर जिंदा होते तो उन्हें भी ये अच्छा लगता कि जन्मदिन के मौके पर मैं रक्तदान शिविर जैसा कार्यक्रम ले रहा हूँ। लेकिन मैं मेरे कार्यकर्ताओं की ओर से, भारतीय जनता पार्टी की ओर से उन्हें मन से श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ।
ab news में अभी तक का सफर करते हैं समाप्त। vinay pathak को दीजिए इजाजत, हम फिर मिलते हैं नई खबर नए सफर के साथ। लेकिन चलते चलते गुजारिश, विनती, अनुरोध, यदि आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।